सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
भारत माता की।
हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने तैयारियां तेज कर दी हैं। इस कड़ी में सीएम मनोहर लाल ने कालका से jan ashirwad yatra की शुरुआत की, जिसमें केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत haryana cabinet के कई मंत्री और दिग्गज नेता मौजूद रहे। यात्रा से पहले सीएम मनोहर लाल ने कालका में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने अपने 5 साल के कार्यकाल की उपलब्धियां गिनवाई। जनसभा के बाद सीएम की jan ashirwad yatra अगले पड़ाव के लिए रवाना हुई।
5 साल समाप्त हुए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार इसकी पुनर्स्थापना हो तो ये जो आने वाला पर्व है लोकतंत्र का, अक्टूबर के अंदर चुनाव होंगे, उसके लिए आप लोगों से आशीर्वाद लेने का काम ये भाइयों बहनों आज मैं करने आया हूं। और मैं विश्वास करता हूं कि आप मुझे आशीर्वाद देंगे और ये 20 दिन की यात्रा ये निश्चित रूप से एक सफल यात्रा के रूप से आगे बढ़े।
वहीं केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने सीएम मनोहर लाल की तारीफ करते हुए कहा कि मनोहर लाल हर कसौटी पर खरा उतरे हैं और पिछले 5 सालों में उन्होंने प्रदेश का विकास किया है।
आजीवन अविवाहित रहकर समाज की सेवा करने का जो संकल्प लिया हो, इससे बेहतर मुख्यमंत्री और कौन किस राज्य को मिल सकता है। और मैं डंके की चोट पर कहना चाहता हूं, हरियाणा राज्य की जनता सौभाग्यशाली है कि मनोहर लाल जैसा एक फकीर इन्हें एक मुख्यमंत्री के रूप में मिला है।
5 चरणों में चलने वाली jan ashirwad yatra रोज करीब 150 किलोमीटर का सफर तय करेगी और सभी विधानसभा क्षेत्रों में जाएगी। 8 सितंबर को रोहतक में jan ashirwad yatra का समापन समारोह होगा, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री AMIT SAH को न्यौता दिया गया है। Bureau report, MH1 news.